Mental health care act 2017 में जो हिंसक मनोरुग्ण हुआ है उसके बारे में एडमिशन के लिए क्या-क्या प्रावधान है उसके बारे में मैं अभी आपसे ये वीडियो में बातचीत कर रहा हूँ। मेरा नाम है Dr. Deepak Kelkar, मैं मनोविकार, सेक्स रोग, सम्मोहन तथा व्यसन मुक्ति तज्ञ हूँ। Maharashtra में Akola में प्रैक्टिस करता हूँ। Mental health care act 2017 में चैप्टर 12 सेक्शन 89, इसमें जो पेशेंट वायलेंट है, हिंसक है, जिसको सहायता की ज़रूरत है बाकी लोगों की, खुद का निर्णय खुद ले सकता नहीं है, सपोर्टेड है, मतलब सपोर्ट की ज़रूरत है, सपोर्टेड एडमिशन होनी ज़रूरत है, तो ऐसे रुग्ण जो है जो खुद का निर्णय ले सकता नहीं है, सहायता की ज़रूरत है, जो किसी के ऊपर आक्रमण कर सकता है, किसको मार सकता है, खुद को मार सकता है, खुदकुशी की कोशिश कर सकता है या खुदकुशी करने की उसने पहले कोशिश की हुई है, ऐसे व्यक्ति को यदि मानसिक आस्थापना में भर्ती करना है तो ऐसे व्यक्ति को नॉमिनेटेड रिप्रेजेंटेटिव उसको मानसिक आरोग्य आस्थापना में, मेंटल हेल्थ एस्टेब्लिशमेंट में भर्ती कर सकते हैं। तो वो ऐसी अर्जी कर सकते हैं मेंटल हेल्थ एस्टेब्लिशमेंट के मेडिकल ऑफिसर को, और ऐसी अर्जी आने के बाद में जिसको अति गंभीर अवस्था जिसकी है उसके बारे में ऐसी अर्जी नॉमिनेटेड रिप्रेजेंटेटिव की आती है तो वहाँ का एक Psychiatrist और दूसरा एक मेडिकल प्रैक्टिशनर, ऐसे दोनों मिला के उसको इंडिपेंडेंटली अलग-अलग एग्जामिन करते हैं और दो सर्टिफिकेट मिला के फिर उसके एडमिशन 30 दिन के लिए कर सकते हैं। ये जो एडमिशन है ये नॉमिनेटेड रिप्रेजेंटेटिव कर सकता है। अब नॉमिनेटेड रिप्रेजेंटेटिव कौन है उसके बारे में चैप्टर 4 में लिखा गया है कि यदि वो मनोरुग्ण ने अपना, अपनी बीमारी होने के पहले यदि उसने एडवांस डायरेक्टिव लिख के दिया है कि भाई मुझे ऐसी बीमारी हो गई, मुझे मेंटल बीमारी होती है तो मेरी देखभाल करने वाला ये व्यक्ति होगा, ऐसा कोई एडवांस डायरेक्टिव दे के रखा है तो वो एडवांस डायरेक्टिव दिया हुआ है व्यक्ति वो है नॉमिनेटेड रिप्रेजेंटेटिव। मगर ऐसा एडवांस डायरेक्टिव लिखे नहीं, लिखकर उसने रखा नहीं है ये बीमारी होने के पहले, तो फिर बाकी लोग deem to be nominated representative होते हैं। अब डीम टू बी कौन कौन हो सकते हैं? Deem to be nominated representative मतलब वो नॉमिनेटेड रिप्रेजेंटेटिव है ऐसा माना जाएगा। और उसमें कौन कौन व्यक्ति है कि उसके एक तो फैमिली मेम्बर है जो ब्लड रिलेशनशिप है, या उसके रिश्तेदार हो सकते हैं, या उसका देखभाल करने वाला केयर गिवर जो है वो व्यक्ति हो सकता है कि जो नॉमिनेटेड रिप्रेजेंटेटिव करके उसके बिहाफ में एक्ट कर सकता है, या फिर बोर्ड ने उसको अपॉइंट किया गया है, किया हुआ है, ऐसा व्यक्ति नॉमिनेटेड रिप्रेजेंटेटिव करके काम कर सकता है। और वो व्यक्ति फिर मेंटल हेल्थ एस्टेब्लिशमेंट के मेडिकल ऑफिसर को ऐसी अर्जी करके वो पेशेंट को दाखिल करने के लिए रिक्वेस्ट कर सकता है। तो ये प्रावधान वायलेंट पेशेंट के लिए है, जो पेशेंट खुद की केयर नहीं कर सकते उनको एडमिशन के लिए ये प्रावधान है और इस तरह से एडमिशन उनकी मेंटल हेल्थ एस्टेब्लिशमेंट में होनी चाहिए। तो आपको अच्छा लगा जरूर सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.